और मुझे आध है जब अटल जी की सरकार ने पोखरन परिख्षन किया था दूनिया भर में जितने भारतिय समुदाय रहता था वो घर्व की अनुभूती करता था और आजहादी के बाद पहली बार विदेश की धर्ती पर लोग उनकी तरफ सम्मान की नजर से देखते थे परिचय करवाया था और दूसरी तरफ एक कॉंग्रेस की सोच कॉंग्रेस बार बार अपने ही देश को तराने की कोशिश करती हैं तो कहते हैं समर की चलो पाकिस्तान के पास एटम बम है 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 यह मरे पड़े लोग यह देश के मन को भी मार रहे हैं और कॉंग्रेस का हमेशा ऐसा ही द्रविया है यह जो पाकितान के बं बं की बाते करते न अब तो पाकितान का हालात यह सική है कि इन बंको समालना कहां वो भी उसके बसका रोग नहीं है अब तो उसमाल बेचने के लिए निकले हैं आप वो कषरिद दूड़ने वाला मिल जाए और लोगों के मालू में कॉलिटी में सब नहीं है वो माल भी बिखता रही है भाई ये फैनों कॉंग्रेस के इसी कमजोर रवय के कारण जम्मू कश्मीर के लोगों ने साट साल तक आतंग भूपता है तेश ने कितने ही आतंग की हमले जिले हैं तेश भूल नहीं सकता कि आतंग्यों को सबक सिखाने के बजाए ये लोग आतंग की संगठनों के साथ बैठके करते थे 26 ज्यारा के मुंबई के बैंकर आतंग के हमले के बाद इन लोगों की हिम्मत नहीं पड़ी कि आतंग के सरपरस्तों को पर उन पर कारवाई करें और क्यों क्योंकि कॉंग्रेस को इंडी गड़बंदन को लगता था कि अगर हम कारवाई करेंगे तो हमारा वोट बैंक नाराज हो जाएगा मैं आज कॉंग्रेस को दो टुक कहूंगा भारत का मुसल्मान कॉंग्रेस की जो हरकते हैं उन हरकतों से वो इदर उदर जाएगा तम मानने की कोशिश बख किजिए और भाईयों भाणों के कॉंग्रेस के सहजादे आए दिन बनायन बाजी ठोक रहे हैं आप उनके 2014 के चुनाव के भाशन देख लीजिए 2019 के चुनाव भाशन देख लीजिए और 2024 के चुनावी भाशन देख लीजिए वो वही स्क्रिप पढ़ते जा रहे हैं और अभी चैलेंज कर रहे हैं आप लिख के रखिए बेरे देशवास्यों हिंदुस्तान ने मन बना लिया है कि इस बार NDA 400 पार करने वाला है भाशपा अपने सारे पुराने रेकॉर्ड तोड करके जादा से जादा सांसत के साथ आने वाली है जादी आपणों को आमों वीडियो टी भल ले गिला ते भी आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करेब कुछ जो मैं भी बोलों तो नहीं